आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाया हूँ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा जिन्होंने इन stocks में पिछले तीन सालों में अप्लाई किया था आईपीओज में और उसके बाद लिस्ट होने के बाद अभी भी काफ़ी सारे stocks आपके लिस्टिंग प्राइस के आसपास नहीं है या फिर काफ़ी सारे stocks लिस्टिंग प्राइस के ऊपर भी आ चुके हैं। लेकिन इस वीडियो में स्पेसिफिकली फोकस करेंगे जो पिछले तीन साल में आईपीओज आए हैं उनमें ऐसी कौन सी कंपनीज़ है जिसको आपने अप्लाई किया है लेकिन अपने लिस्टिंग प्राइस से काफ़ी नीचे है इस समय, लेकिन अब उसमें से उन कंपनीज़ को अपने पोर्टफोलियो से एक्सक्लूड करना है या फिर अभी भी एवरेज करके या फिर उन stocks को ऐसे ही होल्ड करना है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि न्यू एज जो stocks आए हैं, न्यू एज जो आईपीओज आए हैं, उनमें फ्रेश investment करना है या फिर ऑलरेडी अगर आपने investment किया है आईपीओ लिस्टिंग के दौरान उस investment का कैसे आपको टैकल करना है। तो ये पूरा इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करेंगे और ऐसे कुछ चार से पांच आईपीओस के बारे में डिस्कस करेंगे और समझेंगे कि अब आने वाले समय में कैसा इंप्रूवमेंट इन कंपनीज के परफॉर्मेंस में दिखने मिलेगा, जिससे जो लिस्टिंग प्राइस जो थी आईपीओस की वो फिर से आपके पोर्टफोलियो में दिखेगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आप सभी के लिए। वीडियो की शुरुआत में कहना चाहूँगा, जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो की शुरुआत में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि दिन में दो बार कुछ ना कुछ ऐसे नोटिफिकेशंस मिलते रहे जिससे आपका प्रॉपर पोर्टफोलियो आप टैकल कर पाए और साथ ही में काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपको पता चले जिससे आपका trading और PORTFOLIO management प्रॉपरली आप टैकल कर पाए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं इंडिया का सबसे बड़ा आईपीओ अब तक अगर देखें पिछले कई सालों में जो आईपीओस की साइज़ आई थी, in terms of size, in terms of reputation, in terms of valuation, in terms of expectations by the investors, वो था एलआईसी पर। एलआईसी का आईपीओ काफ़ी समय से इन्वेस्टर्स राह देख रहे थे कि अब एलआईसी अपने आईपीओस को लिस्ट करेगी। और अगर हम देखें तो इंडिया की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है, ग्लोबली भी देखें तो इस समय टॉप टेन में नाम आ रहा है एलआईसी का और काफ़ी सारे investments एलआईसी में आ रहे हैं। और एलआईसी का अगर पोर्टफोलियो स्टॉक होल्डिंग देखें तो वेल रेप्यूटेड stocks यहाँ पे पोर्टफोलियो में है एलआईसी के। तो हम एलआईसी के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं, हम सभी जानते हैं एलआईसी कितनी बड़ी कंपनी है और सालों पुरानी well reputed well establish organisation है। तो उसका जब आईपीओ आया था काफ़ी सारे एक्सपेक्टेशंस थे, काफ़ी सारे आ, कह सकते हैं रियलिटी थी एलआईसी के बारे में जो हम सभी जानते थे, लेकिन उसके डायरेक्टली ऑपोजिट हुआ। जो लिस्टिंग प्राइस थी वो बिल्कुल ही यहाँ पे नीचे आई एक्सपेक्टेशन के हिसाब से। और अभी भी अगर हम देखें तो एग्जैक्ट जो प्राइस है आईपीओ का, एप्लीकेशन जो प्राइस है वो अभी भी नहीं आया है। तो एलआईसी में आप क्या, कैसे आपको टैकल करना है उसके लिए अगर हम देखें तो रिसेंटली एलआईसी ने अब नए रोड शोज़ किए हैं ग्लोबली, डोमेस्टिक दोनों तरीके से। और उसमें अगर हम देखें तो करीबन 48 बिलियन यहाँ पे एलआईसी का ग्लोबल इन्वेस्टर्स के थ्रू आने वाला है एलआईसी में। तो अच्छा खासा फंड फ्लो है एलआईसी के पास जो एक्सपेक्टेड है इस रोड शो के दौरान आते हुए। दूसरी अगर हम देखें एलआईसी के खुद के कंपनी के परफॉर्मेंस की बात करें, मार्च 2022 में कंपनी का जो रेवेन्यू था वो था दो लाख बारह हज़ार तीन सौ चालीस करोड़ के आसपास, जो इस बार अगर मार्च 2023 में देखें तो दो लाख नौ सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास, यानी ऑलमोस्ट उसी इन लाइन कह सकते हैं यहाँ पे रेवेन्यू आया, ना ज़्यादा बढ़ा है ना ज़्यादा कम हुआ है। लेकिन जो देखने लायक बात है यहाँ पे वो है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। मार्च 2023 में in spite of having high revenue company का जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स था वो था 3107 करोड़ का, जबकि इस बार आया है 5240 करोड़ के आसपास। नेट प्रॉफिट की बात करें, पिछले साल था 2409 करोड़ के आसपास, इस बार आया है 13190 करोड़ के आसपास। तो नेट प्रॉफिट अच्छे से इंप्रूव हुआ है और इसीलिए ईपीएस भी 3.8 जो पिछले साल था मार्च 2022 में, अब ईपीएस बढ़कर आ चुका है 20.9 के आसपास। तो ईपीएस में ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट है, नेट प्रॉफिट ड्रास्टिकली इंप्रूव हुआ है और पिछले तीन साल का रेवेन्यू भी देखें तो कॉन्स्टेंटली बढ़ रहा है। 2021 में कंपनी का रेवेन्यू था छः छः लाख नब्बे हज़ार नौ सौ चालीस करोड़ के आसपास और इस बार जो कंपनी का रेवेन्यू आया है सात लाख अस्सी हज़ार के आसपास। तो सात लाख अस्सी हज़ार का जो रेवेन्यू है वो कॉन्स्टेंटली यहाँ पे ग्रो हो रहा है सात लाख अस्सी हज़ार करोड़ के आसपास। स्पेसिफिकली अगर हम देखें नेट प्रॉफिट देखें कंपनी का, 2021 में बाईस सौ सत्तावन करोड़ का नेट प्रॉफिट था, 2022 में लॉस हुआ था कंपनी को नेगेटिव 71 के आसपास, और 2023 में जो कंपनी का आ, कह सकते हैं नेट प्रॉफिट है वो है तैंतीस हज़ार आठ सौ बारह करोड़ के आसपास। तो ड्रास्टिकली इंप्रूव हुआ है पिछले तीन साल में कंपनी का नेट प्रॉफिट। और सेम वे ईपीएस देखें, 2021 में कंपनी का ईपीएस था 4.7, इस बार ईपीएस आया है 2023 में वो है 56.91 के आसपास। तो ईपीएस में स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुआ है एलआईसी के। स्पेशली अगर हम देखें अगर एलआईसी के कॉम्पिटिटर्स की बात करें, HDFC life, SBI life, ICICI Prudential, उसके अगर रिटर्न ऑफ इक्विटी की बात करें तो एलआईसी का सबसे ज़्यादा है वो है 79.69, जबकि एचडीएफसी लाइफ का रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज देखें तो 10.53, एसबीआई लाइफ का 13.21, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का 8.06। एक साल का परफॉर्मेंस देखें अगर स्टॉक प्राइस के हिसाब से देखें तो सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस दिया एसबीआई लाइफ ने नाइन उन्नीस परसेंट का रिटर्न, एचडीएफसी लाइफ ने पंद्रह फिफ्टीन पॉइंट एट जीरो और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने फिफ्टीन पॉइंट फाइव फोर। लेकिन अगर एलआईसी की बात करें तो अभी भी नेगेटिव फोर पॉइंट जीरो टू का एक साल का उनका परफॉर्मेंस है।
सेम वे अगर नेट प्रॉफिट देखें तो हाईएस्ट नेट प्रॉफिट एलआईसी का है छत्तीस हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ के आसपास, जबकि H D F C life का तेरह सौ सत्तर करोड़, एस बी आई लाइफ का सत्रह सौ बीस करोड़, आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल का आठ सौ तेरह करोड़। तो नेट सेल्स की बात करें, नेट प्रॉफिट की बात करें, एल आई सी काफ़ी ज़्यादा है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो एल आई सी काफ़ी आगे है अपने कॉम्पिटिटर्स से। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखते आपको एल आई सी के जो शेयर्स है जिन्होंने अप्लाई किया है उन्हें अभी भी अपने पोजीशंस होल्ड करने चाहिए। एवरेज भी करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन एल आई सी के शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो से मत निकालिए। ये ऐसे शेयर्स हैं जो आने वाले नेक्स्ट जनरेशन आपके जो है उनके लिए आपको लेके छोड़ देना है। एक हफ्ते में अगर रिटर्न्स देखिए साढ़े सात परसेंट का रिटर्न, एक महीने में साढ़े तेरह परसेंट, तीन महीने में बारह परसेंट का रिटर्न है, जबकि एक साल में देखें तो नेगेटिव साढ़े तीन परसेंट और छः महीने में नेगेटिव साढ़े आठ परसेंट का रिटर्न है। एल आई सी का अगर हम बात करें स्पेसिफिकली सत्तावन परसेंट का रिटर्न आने वाले बारह महीने में काफ़ी सारे एनालिसिस प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि एल आई सी में आने वाले बारह महीने में आपको सत्तावन परसेंट का रिटर्न मिलता है। और जो ब्रोकरेज हाउसेज के टारगेट आ रहे हैं वो है जेएम फाइनेंशियल के नौ सौ चालीस, मैक्वेरी के अगर साढ़े आठ सौ, मोतीलाल आठ सौ तीस के आसपास दे रहे टारगेट, गोल्डमैन सैक्स छः सौ नब्बे काफ़ी लोएस्ट टारगेट है और एम के ग्लोबल छः सौ साठ। तो छः सौ नब्बे, छः सौ साठ तो करंट मार्केट प्राइस के आसपास ही है, लेकिन जेएम फाइनेंशियल के देखें तो नौ सौ चालीस का सबसे बड़ा टारगेट आ रहा है। तो मैं कहूँगा एल आई सी के शेयर्स को होल्ड करिए अपने आने वाले जनरेशन के लिए। दूसरा सबसे बड़ा आईपीओ अगर हम देखें in terms of valuation, in terms of size, वो था पेटीएम का। पेटीएम का आईपीओ काफ़ी हाइप हुआ था, काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ने अप्लाई किया था उस आईपीओ में। और आप पेटीएम की देखें तो सेम एलआईसी की, की तरह ही हुआ था, लिस्टिंग प्राइस काफ़ी नीचे आई थी as compare to application price. Paytm की बात करें तो स्पेसिफिकली अपने लाइफ टाइम लो से ऑलरेडी 90 परसेंट ये बाउंस बैक दे चुका है। तो अब पेटीएम में क्या करें, लो से 90 परसेंट बढ़ चुका है, लेकिन अब भी पेटीएम ऊपर जाएगा, हाँ जाएगा। उसका कारण है काफ़ी सारे रेटिंग एजेंसीज, काफ़ी सारे बैंक्स अभी भी इसे अपग्रेड कर रहे हैं और बैंक ऑफ अमेरिका ने रिसेंटली अपग्रेड किया था विद अ टारगेट ऑफ थाउजेंड ट्वेंटी। हाँ, इक्कीस सौ की रुपये, इक्कीस सौ पचास की आपकी एप्लीकेशन प्राइस थी, उससे तो आधा ही अभी भी टारगेट मिल रहा है, लेकिन पेटीएम के परफॉर्मेंस अब इंप्रूव हो रहे हैं, उसके रिजल्ट्स आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं आपको। मार्च 2022 में 1650 करोड़ का रेवेन्यू, मार्च 2023 में 2450 करोड़ का रेवेन्यू। प्रॉफिट बिफोर टैक्स पिछले साल लॉस था कंपनी को 723 करोड़, इस बार भी लॉस है लेकिन लॉस काफ़ी कम हुआ है, वो एक सौ पैंसठ करोड़ का। नेट प्रॉफिट पिछले साल यानी नेट लॉस सात सौ इकसठ करोड़ का नेट लॉस था, इस बार नेट लॉस आया है 168 करोड़ का। ईपीएस पिछले टाइम माइनस ट्वेल्व था, इस बार माइनस थ्री पे आ चुका है। तो कंपनी अपने परफॉर्मेंस इंप्रूव कर रही है, लॉसेस को कम कर रही है। पिछले एक महीने में रिटर्न अगर हम देखें तो 19 परसेंट का रिटर्न है, तीन महीने में चौंतीस परसेंट का रिटर्न, छः महीने में छियासठ परसेंट का रिटर्न, एक साल में पैंतीस परसेंट का रिटर्न। तो पेटीएम भी रिटर्न्स परसेंटेज में काफ़ी आगे है। 2022 में पेटीएम का रेवेन्यू देखें तो 4,970 करोड़ के आसपास था, जब जब 2023 में अगर देखें तो 7,990 करोड़, यानी ऑलमोस्ट यहाँ पे 1.8 परसेंट के साथ ग्रो हुआ है। 2022 में कंपनी का नेट लॉस था तेईस सौ पचास करोड़, जबकि 2023 में अगर कंपनी का नेट लॉस देखें तो सत्रह सौ चौंसठ करोड़ का है। कंपनी का 2022 में ईपीएस था माइनस थर्टी एट, जबकि 2023 में ईपीएस आया है माइनस ट्वेंटी सेवन। तो पेटीएम और एक शेयर है जिसे आपको आपके आने वाले जनरेशन के लिए लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है। तीसरा सुला वाइन्स, रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है और रिसेंटली क्वांट MUTUAL FUND ने उसमें स्टेक बढ़ाया है 3.1 परसेंट के आसपास और इसीलिए उनका जो रिसेंटली स्टाइक स्टॉक प्राइस एप्रिसिएशन है वो अच्छे से ग्रो हुआ था। मार्च 2022 में अगर कंपनी का रेवेन्यू देखें तो 97 करोड़ का था, मार्च 2023 में 110 करोड़ के आसपास आया है। रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू ग्रो हुआ है अच्छे से। नेट प्रॉफिट मार्च 2022 में 12 करोड़ का था, इस बार मार्च 2023 में 16 करोड़ का है। और अगर हम ईपीएस की बात करें, मार्च 2022 में 1.54 था, इस बार ईपीएस आया है 1.97 के आसपास। रेवेन्यू मार्च 2022 में ओवरऑल देखें तो 390 करोड़ का था, चार 2023 में 490 करोड़, यानी 100 करोड़ का revenue year on year basis पे बढ़ा है। नेट प्रॉफिट मार्च 2022 में टोटल 48 करोड़ का था, 2023 में 88 करोड़ का है, डबल हुआ है ऑलमोस्ट। और ईपीएस की बात करें 6.36 था 2022 में ईपीएस, इस बार आया है 10.71। तो ये क्लियर कट इंप्रूवमेंट है यहाँ पे भी सुला वाइन्स में। तो और एक ऐसा शेयर है जिसे आप, मैं कहूँगा आने वाले जनरेशन के लिए नहीं, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर आप होल्ड करके रख सकते हैं। डिलीवरी, रिसेंटली डिलीवरी हाईलाइट में था, इस हफ्ते हमने देखा था। स्पेसिफिकली अगर हम देखें तो काफ़ी सारी ब्लॉक डील्स हुई थी। कारलाइन ने यहाँ पे अपने 3.53 में से 2.56 परसेंट यहाँ पे कारलाइन ने सेल किए थे शेयर्स। और अगर उसके सामने अगर हम देखें तो काफ़ी सारे बैंक्स ने 150 करोड़ के आसपास के शेयर डिलीवरी के बाई किए थे इस बॉल डील के चलते हुए। अगर लॉजिस्टिक्स सेक्टर की बात करें तो काफ़ी स्टेबल मार्जिन दिख रहे हैं काफ़ी सारे रेटिंग एजेंसीज के आने वाले 12 महीने के, specially for logistics sector. March 2023-22 में कंपनी का रेवेन्यू था 2127 करोड़, मार्च 2023 में 1934 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था। पिछले साल नेट प्रॉफिट था, अगर हम देखें नेट लॉस जो था वो था माइनस एक सौ बीस करोड़ के आसपास, और अगर नेट लॉस इस बार देखें तो 150 करोड़ के आसपास आया है। तो in terms of net profit, in terms of profit before tax इतना इंप्रूवमेंट नहीं दिख रहा है, लेकिन क्योंकि पूरा ओवरऑल लॉजिस्टिक सेक्टर अब बूम हो रहा है, specially after Russia Ukraine crisis, specially after second lockdown, उस वजह से यहाँ पे दिख रहा है कमोडिटी प्राइसेस नीचे आ रहे हैं, जिसका बेनिफिट लॉजिस्टिक सेक्टर ओवरऑल सबको मिलेगा। एक महीने में साढ़े तीन परसेंट का रिटर्न, तीन महीने में साढ़े चौदह परसेंट, छः महीने में साढ़े सोलह परसेंट का रिटर्न मिला है। तो रिटर्न्स काफ़ी अच्छे मिले हैं डिलीवरी में अगर in terms of stock price देखें पिछले छः महीने में। और 2022 में अगर हम देखें तो कंपनी का रेवेन्यू 5,911 करोड़ का, 2023 में 6,650 करोड़ का रेवेन्यू है।
नेट प्रॉफिट की बात करें स्पेसिफिकली का 2022 में कंपनी का लॉस था आठ करोड़, 2023 में अब तक कंपनी ने लॉस किए 812 करोड़ के आसपास। तो डिलीवरी अगेन मैं कहूँगा सुला की तरह लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करिए, अच्छा स्टॉक है और अब पूरे लॉजिस्टिक सेक्टर जो है वो अच्छे फॉर्मेशंस में आ रहे हैं। पॉलिसी बाजार और एक ऐसा स्टॉक जिसे आप अपने लॉन्ग टर्म के लिए तो ज़रूर होल्ड कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा इस स्टॉक में जितना हो सके टॉपअप कीजिए। सिटी ग्रुप ने रिसेंटली पॉलिसी बाजार का पीबी फिनटेक जिसे हम कहते हैं वो 820 का टारगेट दिया है और उसके तीन बजे मेजर कारण है। एक तो ग्रोथ अच्छा दिख रहा है और साथ ही में पॉलिसी बाजार का जो बिजनेस है वो अच्छे वॉल्यूम के साथ ग्रो हो रहा है, कन्वर्जन रेट अच्छा इंप्रूव हो रहा है और एग्जीक्यूशन कंपनी का ऑफलाइन स्ट्रैटेजी का है वो भी इंप्रूव हो रहा है। एनालिटिक्स अगर हम देखें तो काफ़ी इंप्रूव हो रहे हैं कंपनी के वेबसाइट्स के और उस वजह से company high quality business generate कर पा रही है। कंपनी का अगर मार्च 2022 में रेवेन्यू देखें तो 590 करोड़ था, मार्च 2023 में साढ़े नौ सौ करोड़। स्पेसिफिकली अगर हम बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स पिछले साल था माइनस दो सौ बीस करोड़ के आसपास, यानी लॉस था कंपनी को, और इस बार वो लॉस काफ़ी कम हुआ है, साढ़े नौ करोड़ के आसपास सिर्फ लॉस हुआ है। पिछले साल लॉस था 219 करोड़ का, इस बार है सिर्फ 9 करोड़ का। तो 220 करोड़ के लॉस से कंपनी 9 करोड़ के लॉस पे आ चुकी है। और पिछले छः महीने का रिटर्न देखें तो 50% का रिटर्न है, एक साल में 11%, तीन महीने में साढ़े तेरह परसेंट का कंपनी का रिटर्न है। 2019 में 49 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था जो बढ़कर हो चुका है 134 करोड़ पिछले चार सालों में। नेट प्रॉफिट अगर हम देखें तो 2019 में नेट लॉस था 15 करोड़ का, जो ड्यूरिंग 2022 300 करोड़ का सबसे बड़ा लॉस उन्होंने किया था, और अब लॉसेस कम हुए 2023 में 74 करोड़ के आसपास। 2019 में अगर कंपनी का ईपीएस देखें तो ड्यू टू स्टॉक स्प्लिट यहाँ पे काफ़ी सारे ईपीएस इंटरव्यू कह सकते हैं बड़े थे, लेकिन अब जो ईपीएस आया है वो है माइनस वन पॉइंट सिक्स सेवन के आसपास। तो PB fintech, Paytm, Sula wines, Delhivery और साथ ही में एलआईसी, ये पांच ऐसे stocks हैं या पांच ऐसे आईपीओज है जो न्यू एज कंपनीज है। एलआईसी को हम न्यू एज कंपनीज में नहीं गिन सकते, लेकिन क्योंकि रिसेंटली लिस्टेड है इसीलिए मैंने इस वीडियो में उसे डाला है। लेकिन एलआईसी, पेटीएम, सुला वाइन्स, डिलीवरी और पीबी फिनटेक, ये पांचों stocks को अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कीजिए अगर आपके पास नहीं है शेयर्स, और अगर ऑलरेडी है तो आप पीबी फिनटेक, पेटीएम, डिलीवरी और साथ ही में आप एलआईसी जैसे शेयर्स में टॉपअप कर सकते हैं। सुला वाइन्स को मैं कहूँगा नहीं, सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप टॉपअप करिए, लेकिन हाँ अच्छी क्वालिटी का स्टॉक है, होल्ड करके रख सकते हैं। आपके स्क्रीन पे आपको एडवाइजरी प्रोडक्ट के डिटेल्स दिख रहे हैं, साथ ही में यूट्यूब लाइव का डिटेल्स दिख रहा है। एडवाइजरी प्रोडक्ट में जुड़ जाइए, thirty days, sixty days, ninety days, तीन तरीके के पैकेजेस है। आपके एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो का मैनेजमेंट होता है, आपको delivery base, intraday base, F N O base calls दिए जाते हैं और साथ ही में काफ़ी सारे टिप्स दिए जाते हैं जिससे आपका पोर्टफोलियो आप अच्छे से मैनेज कर पाए। और साथ ही में यूट्यूब लाइव एवरी सैटरडे दोपहर को तीन बजे जुड़ जाइए।
तीन से साढ़े तीन के बीच में हाफ एन आवर का सेशन होता है। जितने भी आपके डाउट्स है कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, उसी समय उसके आंसर दीजिए। तो ये दो तरीके से हम आपके एडवाइजरी प्रोडक्ट और यूट्यूब लाइव में हेल्प करते हैं, जिससे आप अपना पोर्टफोलियो और भी बेहतर कर सकते हैं। आशा करता हूँ आज का जो वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिएगा और भी कुछ अगर सजेशंस है आपके पास और किसी stocks पे आपको स्पेसिफिकली वीडियो बना के चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर शेयर और सब शेयर करिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी पता चले कैसे NEW AGE STOCKS में उनको अपनी पोजीशंस को टैकल करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.